हलो वेज़ मेरे नाम है अरून आप देख रहे हैं जिसको और आज मेरे पास है वनप्लस के वनप्लस बुलेट्स वायलेस नेक्पेंड इस्टाइल ब्लूटूथ इयरफोन्स जो के तोड़ी से प्रीमियम क्वाल्टी के ब्लूटूथ इयरफोन्स हैं जो के अभी के लिए तीन से चार हजार रुपए के बीच में आपको मिल जाते हैं और इसके लावा वनप्लस के बुलेट्स वायलेस टू भी लाँच हो चुके हैं जो की करीब 6,000 रुपए के आसपा बुलेट्स वायलेस नेक बेंड इस्टाइल ब्लूटूथ इयरफोंस बॉक्स के सामने नेक बेंड ब्लूटूथ एयरफोंस के पिक्चर साइड में तो कुछ भी नहीं है बॉक्स के पीछी दिर्फ जाएंगे तो यहां पर मॉडल नेंब डीविजिशन फीजर वगरा बत उपन करते हैं तो यहां पर पैकेजिंग जो है मैं काफी जादे इंप्रेसिव है वैसे मैं तो बोलूगा अभी तक की one of the best packaging है जो मैंने अभी तक अन्बॉक्स की है इधर साइड में नेवर सेटल और इसकी लिड को ऊपर करेंगे तो यहां पर कुछ एक्स्ट्रा पेर और ये टिप्स और ये क्लिप्स दिये गए है जो कि सॉफ्ट सिलिकॉन मेटरिल के बने हुए है और नीचे की तरफ यहां पर यह काफी इसके पीछे की तरफ निकालते हैं इंको बहौर पीछे दिया हुआ है फ्री एयोर निक्ली को इनकी टैग लाइन और यहां पर यहां पर इंकी जरूरत आपको पढ़ने वाली आपने में वन्स बुले ट्वाइल सब्सक्राइब तो यहां पर एयुए हैक्स एपने में वन black color में है, matte finish, यहां पर दिया हुआ है, थोड़ा से smooth finish दिया हुआ है और सबसे चीज़ यह काफी जदे flexible material के बने हुए, पूरा को पूरा neck band, काफी जदे lightweight भी है साथ मैं flexibility की बात करें, तो काफी जदे flexible है, बढ़े आराम से आप mode ओड के रख सकते हैं, तो कुछ इस तरीके से साथ में जो कैरिंग केस मिल रहा है इसके अंदर भी बड़े आराम से फिट हो जाते हैं साथ में हाँ पर एक छोटा सा मैगनेट लॉक भी है तो कुछ इस तरीके से रखकर मैगनेट लॉक के तुरू लॉक करके पॉकेट वाकेट में डालके बैग बैग में डालकर बड़े आराम से केरी कर सकते हैं बगे यहां पर आपस से निकालेंगे तो अपने सेप में आ जाते हैं जो कि काफी अच्छी बात है लेकिन बड़े आराम से साफ भी हो जाते हैं यहां पर एक टैग दिया हुआ है वन प्लस बॉलेट वायलेस कुछ और डीटेल्स वगिरा हैं तो अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं बगी जो पूरा को पूरा डिजाइन नेक बेंड बूड ती एरफोंस का काफी सिंपल साय राइट साण में यहाँ पर कुछ भी नहीं बडिया है और लेफ्ट साण में यहाँ पर एक कंट्रोलर भी हुआ है जिसके उपर वन प्लस की ब्रेंडिंग है साथ में इसके पीछे की तरफ वोल्यम माइन और प्लस के बटन शैंटर में मिल्टिक फंक्शन बटन है कैसे काम करता है तो आगे बात करेंगे नेक्स यहां पर थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो देख जाते हैं मेन इयर बड्स जो के आते हैं मेगनेटिक लॉक के साथ में और इसके अंदर भी काफी यूनीक फीचर है जिसकी बात अभी मैं आपसे आगे करने ही वाला हूं बगी यहां जो इयर बड्स की बिल्ड क्वाल्टी आप देखी पा रहे हूंगे काफी ज्यादा प्रीमियम है चोटी चोटी डिटेल्स का काफी ज्यादा ध्यान रखा गया है एक रेड कलर का रबर का रिंग दिया हुआ है जिससे कि आप मैगनेटिक लॉक का जब इस्तमाल करेंगे त सब्सक्राइब काफी जबर्दस लगते हैं साथ में यह आते हैं थोड़ी से टिल्टी डिजाइन में और मुझे परसनली यह वाले डिजाइन काफी ज़्यादा पसंद आता है काफी अच्छे से फिट हो जाते हैं साथ में वर्काउट रणिंग वगरा के तोड़ां जरूर का वर्जन है 4.1 तो थोड़ा सा आउटटेट तो हो ही गया है अभी के लिए बागी कनेक्शन की बात करें तो पावर उटन के जरीए ओन करेंगे तो रेक्ली डिस्कवर्यों मोड में ओन हो जाते हैं यह वाइड लेडी बिलिंक करती है और जैसे ब्लूटूथ ओन करेंगे अगर फोन का ओएस सपोर्ट करता है बागी वन प्लस के फोन से कनेक्ट करेंगे तो यहां पर कुछ और यूनिक फीचर मिल जाएंगे स्मार्ट आंसर फॉर ब्लूटूथ स्पीक कॉलर आइडी ऑटो प्ले तो यह कुछ हो सकता है कि वाल बन प्लस स्मार्ट फोन के लिए ह बंक तो यहां किसी सब्सक्राइब चैश्रू प्लस वालीट वाले बटन कोफो कब्लेग्यों कर चाहरा सकते हैं सेंटर को डूबार करांघिए कर पाएंगे फिसंदेटी करते हैं बग इसी बटन के जरीए call pick कर सकते हैं, cut कर सकते हैं, किसी का call आ रहा है, press and hold करेंगे, तो call reset भी कर पाएंगे, बग यह जो magnetic lock है, इसके अंदर भी एक काफी unique feature है, जैसे ही यह जो earbuds है, magnet lock के जरीए आपस में चुपकते हैं, तो यहाँ पर जो music है, वो pause हो जाता है, और turn off हो ज bug हो, हो सकता है, future में fix हो जाए, बगी charging और battery bug up की बात करेंगे, तो one plus bullets wireless earphones को आप 10 मिनट चार्ज करके, पांच घंटे तक music playback के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, बगी full charge करके, आपको 8 घंटे तक का music playback मिल जाता है, इन Bluetooth earphones के जरीए, साथ मैं calling की बात करेंगे, तो 10 घंटे तक क Bluetooth earphones के जरीए, जो कि मैं बोलूगा काफी decent है, इसके बाद discharge भी हो जाते हैं, तो फटाफट से आप charge भी कर सकते हैं, जो कि काफी कमाल का feature है, बाई connection range की बात क्यों तो Bluetooth का version है 4.1, तो थोड़ा सा outdated तो है, लेकिन यहाँ पर connection वगएरा काफी smooth है, अब टू 10 मीटर तक तो ब Bluetooth earphones के जरीए, तो जो audio Bluetooth के जरीए जब जाता है, तो वो थोड़ा सा compress हो जाता है, और जो quality है, वो थोड़ी सी downgrade हो जाती है, ऐसे मैं Qualcomm EBTX क्या करता है, उस compress file को वापस से decompress कर देता है, जिससे कि थोड़ा सा बहतर music सुनना को मिलता है Bluetooth earphones के जरीए, अब फाइनली मैं बा अब फाइनली मैं बात करूं, इन earphones के दूरू मिलने वाले sound output के बारे में, तो यहाँ पर जो vocal साथ में, treble साथ में, अलग लगते रहे हैं, जो instruments के sound सुनने को मिलते हैं, काफी अच्छी सुनने को मिल जाते हैं, up to 100% volume, हाँ आपने सही सुना, मैं अक्सर करके 80-90% volume तक काफी अच्छी क्वालिटी का sound output मिलता है, mostly earphones में 100% volume पर distortion वगरा सुनने को मिलता है, लेकिन इन earphones के थूरू up to 100% volume, काफी अच्छी क्वालिटी का overall well-valence sound output मिलता है, साथ मैं, bass की quality में मैं मैं काफी अच्छी है, लेकिन उतना जादा deep bass नहीं है, जितना कि मैं expect कर रहा था So, एकदम से bass lowers के लिए तो मैं बोलोगा, थोड़ा सा disappointment हो सकता है sound output के मामले में, लेकिन overall जो sound output मिलता है, इन neckband Bluetooth earphones के जरीए, तो मुझे वो काफी ज़दा पसंद आया, कोई भी movie, trailer या फिर कोई music वगरा सुन रहे हैं, तो वहाँ पर आपको surround sound effect भी मिल जाता है, इन earphones के साथ मैं gaming के बात करूं, तो मैंने यहाँ पर pubsy भी try किया, इन earphones के जरीए, तो pubsy मैं भी मुझे काफी जवरदस experience मिला, आपको काफी अच्छे से अंदाजा लग भी जाता है, किस तरफ से कोई R.I.F, footage steps वगरा के sound भी काफी अच्छे से आप detect कर पाएंगे, तो games वगरा मै भी आप इन earphones को जरूर से इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन wide earphones हमेसा ही बहतर रहते हैं games के लिए, और फाइनली बात करें, यह value for money है के नहीं, तो जब launch हुए थे तब तो 3999 बंदब के 4000 रुपए के थे, अभी के लिए आपको 3300 या फिर कभी 3000 रुपए के भी मिल जाते हैं, और इस price के साब से यहाँ पर जो features मिल रहे हैं, जो build quality मिल रही है, जो design मिल रही है, काफी जदा comfortable मैं बोलूगा, साथ में यहाँ पर जो यह वाला lock है, यह भी काफी useful feature के साथ में आता है, इसके जरीए ऐसे चुपकते ही यह off हो जाते हैं, अलग करते ही on हो जाते हैं, बटन के साब से काफी बड़िया quality का मिल जाता है, जो मैं तो यही बोलूगा, दो तीन हजार रुपई के आसपस कोई भी Bluetooth earphones खरीदने की सोच रहे हैं, तो जरूर से इनको consider कर सकते हैं, मेरे तरफ से एक pick है, बैश वे लिंक नीचे description हैं, मैंने दे दिये हैं, जहां से directly जाकर चैनल को subscribe नहीं किया, तो कर दीजीगा, साथ में बैल आगे नहीं पैस कर दीजीगा, ऐसे ही काफी सारे वीडियो काफी जाते हैं, अपने सी चैनल पर लेकर आता रहता हूं, तो next time कोई भी latest वीडियो आएगा, तो आपके बस notification बहुत जल्दी आने वाला है, तो subscribe करना मत भ भूलिएगा, बागे आपका कोई और सवाल है, तो नीचे कमेंट में जाके जरूर बताएगा, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी और next वीडियो में, तब तक के लिए भब बाए